गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग। मैं मोइन पठान आप सबका स्वागत करता हूं फिर से एक बार CUET Adda247 पर। और आज सुबह आज सुबह मैं लेकर आया हूं आप सबके लिए बहुत सारी न्यूज़। और आज हम लोग करने वाले हैं बहुत बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज़। और आज मैं आपकी वो प्रॉब्लम भी सॉल्व करूंगा कि सर क्वेश्चन कैसे आता है, क्वेश्चन कैसे आता है, ये वाली प्रॉब्लम भी आज मैं सॉल्व करने वाला हूं। तो जल्दी से जल्दी ऑनलाइन आ जाइए, लाइक करिए, शेयर करिए इस सेशन को जल्दी से जल्दी, क्योंकि आज हम लोग बहुत सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें करने वाले हैं जो कि CUET में इस बार पूछी जा सकती है। तो बहुत सारे मैसेज आने स्टार्ट हो गए हैं। Good morning sir, hello sir, Nancy hello, Jagrit का आ चुका है मैसेज, मनीषा का, बहुत सारे लोगों का, राधे राधे वीके और जय हिंद, जैनब आज़ाद, सबको बहुत सारी गुड मॉर्निंग, सबको बहुत सारी गुड मॉर्निंग। आइए हम लोग स्टार्ट करते हैं हमारा आज का सेशन। और आज का सेशन बहुत स्पेशल होने वाला है क्योंकि आप लोगों की वो जो प्रॉब्लम थी क्वेश्चंस कैसे आते हैं सर, उसको मैंने काफ़ी अच्छे से डील किया है आज। तो आप लोगों को बहुत मज़ा आने वाला है। और आज बहुत इंटरैक्टिव सेशन होने वाला है क्योंकि मैं लेकर आया हूँ आपके लिए क्वेश्चंस भी, ठीक है। जो आप लोगों की प्रॉब्लम चल रही थी कि सर क्वेश्चंस कैसे, क्वेश्चंस कैसे करना है, तो वो वाले क्वेश्चंस भी मैं आप लोगों के लिए लेकर आया हूँ। और क्वेश्चंस के साथ साथ हम current affairs को आज करने वाले हैं स्टार्ट। सबको बहुत सारा गुड मॉर्निंग, सबको बहुत सारा नमस्ते, नमस्कार, अस्सलाम वालेकुम, और क्या सत श्री अकाल, गुड मॉर्निंग, एक्सेट्रा एक्सेट्रा सब कुछ। तो एक बार फिर से मैं आप सबका स्वागत करता हूँ CUET Adda247 पर। और बिना टाइम वेस्ट करे हम लोग स्टार्ट करते हैं। सर एग्जाम में मैच करेगा सर? एग्जाम में मैच, अब मैं पेपर तो नहीं बना रहा हूँ लेकिन कोशिश तो कर रहा हूँ। <clears throat> एग्जाम रिलेटेड जो भी इंपॉर्टेंट न्यूज़ है वो सारी की सारी चीज़ें मैंने यहाँ पर लाई है। तो अगर मैच करा तो बहुत बढ़िया है, है ना। एग्जैक्ट क्वेश्चन तो मैच नहीं करेगा, हाँ, लेकिन रिलेटेड आ सकता है, ठीक है। चलिए तो देखते हैं हम लोग हमारे पास आज सबसे पहली न्यूज़ क्या है। तो सबसे पहली न्यूज़ हमारे पास कुछ इस तरीके की है। तो ज़रा सा मुझे जल्दी से बताइए कि इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। Where did the prime minister flag off the two Vande Bharat trains recently in February? कल प्राइम मिनिस्टर मोदी ने दो वंदे भारत ट्रेन्स को क्या किया है, आ, इन, वो किया, फ्लैग ऑफ किया है। तो क्वेश्चन यही है कि कहां पर प्राइम मिनिस्टर मोदी ने ये दो ट्रेन फ्लैग ऑफ किया है, जल्दी जल्दी बताइए, फिर इसके बाद हम लोग करेंगे कि इसने कहा किया है। तो ऑप्शन दे दिए जल्दी जल्दी, आंसर आने स्टार्ट हो गए। कोई कह रहा है सी, कोई कह रहा है बी, कोई कह रहा है डी। जल्दी से जल्दी लखनऊ आंसर आ रहा है, ए सी भी आ रहा है, भोपाल भी आ रहा है, विशाखापट्टनम भी आ रहा है। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत सारे अच्छे अच्छे आंसर दे रहे हैं और सबके आंसर गलत है। तो क्योंकि इसका आंसर है बी, मुंबई। इसका आंसर हमारे पास है मुंबई।
अरे, अरे क्या हो गया, चलो इसका आंसर हमारे पास क्या है, मुंबई है। चलिए, तो मुंबई में कल इनॉग्रेट हुआ है, कल क्या हुआ है, प्राइम मिनिस्टर मोदी ने दो फ्लैग, दो ट्रेन्स को फ्लैग ऑफ किया है। और ये दो ट्रेन्स कौन सी कौन सी है तो हम लोग जल्दी से देख लेते हैं। आइए, कौन सी कौन सी फ्लैग्स है वो जिसको फ्लैग ऑफ किया है प्राइम मिनिस्टर मोदी ने। तो देखिए ये वाली है न्यूज़ हमारे पास कि prime minister flags off two Vande Bharat trains in Maharashtra. तो महाराष्ट्र में मुंबई पड़ता है और मुंबई जो है वहां पर दो वंदे भारत ट्रेन्स जो है वो फ्लैग ऑफ करी है प्राइम मिनिस्टर मोदी ने। अब ध्यान से सुनिए जो मैं बता-, बताना चाह रहा हूँ, वंदे भारत ट्रेन्स क्यों बनाई जाती है। वंदे भारत ट्रेन जो है बहुत ज़्यादा फास्ट ट्रेन है, तो जो लगभग 52 सेकेंड्स के अंतराल में 0 से लेकर 100 की स्पीड पकड़ती है। और, और जो सेकंड स्टेज ट्रेन आई है वंदे भारत की, वो बुलेट ट्रेन की स्पीड से चलती है। ठीक है, नेक्स्ट चीज क्यों, क्यों स्टार्ट करी गई है वंदे भारत ट्रेन? तो वंदे भारत ट्रेन स्टार्ट करी गई है ताकि, अ, विलेज कनेक्टिविटी हो जाए, है ना, क्योंकि जो <coughs> विलेजेस रेलवे से कनेक्टेड नहीं है उनको क्या करना पड़ता है, बहुत दूर दूर शहरों में जाना पड़ता है। तो वंदे भारत ट्रेन क्या करेगी, एक तो, अ, डिस्टेंस को जल्दी कवर करेगी, प्लस विलेज लेवल कनेक्टिविटी भी दिखाएगी। तो ये सारी की सारी चीजें हैं। देखो इधर ध्यान से, अब देखते क्या है। ये बोल रहा है prime minister Modi flag off two Vande Bharat train in Mumbai. तो मुंबई में दो वंदे भारत ट्रेन्स को फ्लैग ऑफ किया है किसने, प्राइम मिनिस्टर मोदी ने। These new Vande Bharat trains will provide a high speed rail connection. ये जो दोनों के दोनों वंदे भारत ट्रेन से ये क्या करेगी, हाई स्पीड रेल कनेक्शन देगी between the economic centres of Mumbai and Pune. तो ये क्या बोल रहा है, मुंबई और पुणे को क्या करेगी, कनेक्ट करेगी। मुंबई और पुणे दो बड़े-बड़े शहर है महाराष्ट्र के, और इन दोनों से निकलने वाली ये दो जो मुं-, अ, ट्रेन्स है, मतलब मेनली जितने भी वंदे भारत, भारत ट्रेन्स बनेगी वो मुंबई और पुणे को जरूर क्या करेगी, कनेक्ट करेगी। ठीक है, मुंबई टू पुणे नहीं जा रही है, मैं बता रहा हूँ कहाँ जा रही है। Other centres of faith and other parts of Maharashtra. तो जितने भी वंदे भारत ट्रेन्स महाराष्ट्र में बनने वाली है वो मुंबई, पुणे और other centres of faith, other centres of faith मतलब जैसे नांदेड़ जहाँ पे सिखों का क्या है, गुरुद्वारा है, है ना, जैसे शिरडी जहाँ पर क्या है, अ, साईं बाबा का मंदिर है, जैसे पंढरपुर, <coughs> ठीक है। तो जितने भी, जितने भी फेथ से रिलेटेड क्या है, फेथ से रिलेटेड जितने भी शहर वगैरह है उनको कनेक्ट करने वाली है वंदे भारत ट्रेन। और प्राइम मिनिस्टर मोदी ने कल फ्राइडे को क्या किया है, इन दो ट्रेन्स को, दो वंदे भारत ट्रेन्स को क्या कर दिया है, फ्लैग ऑफ कर दिया है और ये स्टार्ट हो चुकी है। और पहली बार ऐसा हुआ है कि दो ट्रेन्स को, दो वंदे भारत ट्रेन्स को एक साथ फ्लैग ऑफ कर दिया है। और ये दो वंदे भारत ट्रेन्स किस किस को कनेक्ट करने वाली है, आइए जल्दी से देखते हैं हम लोग। ये बोला this two Vande Bharat trains are set to ply between, देखो किस किस के बीच में जाएगी ये वंदे भारत ट्रेन, तो ये जाएगी between Mumbai and the pilgrimage towns of Shirdi. Shirdi Sai Baba की नगरी है। तो ये क्या करेगा, ये बोल रहा है ये जो वंदे भारत ट्रेन है ये मुंबई को कनेक्ट करेगा शिरडी के साथ, जो कि एक पिलग्रिमेज टाउन है। पिलग्रिमेज टाउन का मतलब क्या, तीर्थ यात्रा की जगह है, ठीक है। और दूसरी ट्रेन मुंबई से निकलेगी और जाएगी सोलापुर। तो दो, दो ट्रेन्स निकली है, एक जाती है मुंबई से शिरडी और दूसरी ट्रेन जाएगी हमारी मुंबई से सोलापुर। तो ये दो ट्रेन जो है ये देखो, और कुछ इस तरीके की दिखती है हमारी वंदे भारत ट्रेन, दिख रहा होगा आपको, ठीक है। बहुत फास्ट ट्रेन है और बहुत जल्दी डिस्टेंस कवर करती है। 52 सेकेंड्स के अंदर 100 किलोमीटर पर आवर की स्पीड जो है ये पकड़ लेती है। तो ये बहुत ही ज्यादा फास्ट है, ठीक है। चलिए आगे देखिए क्या बोल रहा है, in total now there are 10 Vande Bharat trains, ठीक है। अब टोटल कितनी वंदे भारत ट्रेन हो गई है, टोटल 10 वंदे भारत ट्रेन हो गई है। वंदे भारत वाला मिशन जो है ये 2019 से स्टार्ट हो गया था। वंदे भारत ट्रेन बनाने का मिशन फरवरी 2019 से ही स्टार्ट हो गया था और अब हमारे पास टोटल 10 वंदे भारत ट्रेन है। तो अगर पेपर में क्वेश्चन ये भी आ जाए कि वंदे भारत ट्रेन कितनी है, तो 10 है। पहले कितनी थी, 8 थी, कल 2 स्टार्ट कर दी तो 10 हो गई, ठीक है। आई क्या बोल रहा है, first Vande Bharat train was flagged off in 2019 on the New Delhi Kanpur Allahabad Varanasi route, ठीक है। तो पहली, सबसे पहली वंदे भारत ट्रेन जो थी उस वो किसको कनेक्ट करती थी, वो कनेक्ट करती थी न्यू दिल्ली से कानपुर, कानपुर से इलाहाबाद और इलाहाबाद से वाराणसी। तो ये सारी की सारी चीजें हैं हमारे पास किसके बारे में, आज के पहले टॉपिक के बारे में। अगर समझ में आ गया है तो एक बार मुझे दिखा दो अंगूठा, अपना लाइक दिखा दो, और अगर कोई डाउट है तो जल्दी जल्दी से पूछ लो। तो वंदे भारत ट्रेन के बारे में हमारे पास बहुत सारी चीज़ें आ गई। इनॉग्रेट किसने करी, प्राइम मिनिस्टर मोदी ने। कहाँ पर करी, मुंबई में। किसको कनेक्ट कर रही है, मुंबई से सोलापुर, मुंबई से शिरडी। और हम लोगों ने देखा इसमें क्या कि टोटल 10 वंदे भारत ट्रेन हो गई है और वंदे भारत ट्रेन जो है 2019 में स्टार्ट हो गई थी। और प-, सबसे पहली वंदे भारत ट्रेन जो थी वो दिल्ली कानपुर इलाहाबाद वाराणसी को क्या करती है, कनेक्ट करती थी। और बहुत सारे अंगूठे बहुत सारे आ रहे हैं मेरे पास, ठीक है। चलो सारे के सारे एकलव्य बने हुए हैं, मजा आ रहा है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं हम लोग, आगे हमारे पास क्या क्वेश्चन है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपके टेलीविजन स्क्रीन पर ये रहा। Who won the shot put gold in the 10th Asian Indoor Athletics Championship? जल्दी से मुझे बताइए कि शॉट पुट में गोल्ड मेडल किसने जीता है recently 10th Asian indoor athletics championship में। ऑप्शन आप लोगों के पास है तजिंदर पाल, करणवीर सिंह, महिपाल सिंह या दलीप पाल। जल्दी बताइए। हाँ, <coughs> मेट्रो जो है मेट्रो सिटी कनेक्टिविटी के लिए होती है। आ, किसने पूछा ये? शिनू, है ना, सिटी कनेक्टिविटी के लिए होती है। वंदे भारत ट्रेन दो सिटीज के, दो विलेजेस के बीच का डिस्टेंस जल्दी से कवर करने के लिए बनाते हैं, है ना, दोनों का मिशन अलग है, ठीक है। तो इस वाले का आंसर दीजिए। बहुत सारे लोग आंसर दे रहे हैं सर ए ए ए ए, कुछ लोगों का बी आ रहा है, कुछ लोगों का सी आ रहा है, कुछ लोगों का ए बी सी डी, सब कुछ अलग अलग आ रहा है। लेकिन इसका आंसर जितने लोगों ने भी बी दिया है बिल्कुल गलत है, ठीक है। जिसने भी सी दिया है बिल्कुल गलत है, और जिसने डी दिया है डूब के मर जाओ, क्योंकि इसका आंसर है ए। क्या? तजिंदर पाल। क्या आंसर है इसका? ए, तजिंदर पाल। तजिंदर पाल इसका आंसर। अरे क्या हो गया भैया, ठीक है। तो इसका आंसर हमारे पास है तजिंदर पाल, और देखते हैं तजिंदर पाल जी हमें क्या बता रहे हैं। और तजिंदर पाल जी के बारे में हम लोगों को पता है कि तजिंदर पाल वो बंदा है जिसने एशियन चैंपियनशिप में भी, एशियन चैंपियनशिप में भी क्या किया था, गोल्ड मेडल जीता था। तो आइए देखते हैं तजिंदर पाल जी के बारे में। ये बोल रहा है कि Asian Games championship, Asian Games champion Tajinder Pal Singh Toor won the men's shot put gold in the 10th Asian Indoor Athletics Championship. तो हमारे पास आंसर आ चुका है कि इसका आंसर ए ही है, क्योंकि ए क्यों है, क्योंकि एशियन गेम्स का भी चैंपियन रह चुके हैं तजिंदर पाल जी। इनकी फोटो देख रहे हो तुम, है ना, अच्छे खासे डोले शोले हैं इनके, छप्पन की छाती है, ठीक है। तो ये बंदा अगर गोल्ड नहीं जीतेगा तो क्या जीतेगा, है ना। देखो जरा हेल्थ देख के ही लग रहा है कि भाई ये तो जितना ही जीतना है, है ना। तो ये तजिंदर पाल जी जो है, इन्होंने क्या किया था, एशियन गेम्स चैंपियनशिप जो है <coughs> उसमें भी गोल्ड जीता था। और इन्होंने अब जो 10th Asian indoor athletics championship हो रही है, कहां पर हो रही है, अस्ताना में, और अस्ताना कैपिटल है कजाकिस्तान की। तो अस्ताना कजाकिस्तान में इन्होंने जीता है क्या, गोल्ड मेडल, और सिल्वर मेडल करा है अपने नाम करणवीर सिंह ने। और करणवीर सिंह जो ऑप्शन बी पे थे हमारे, वो करणवीर सिंह ने जीता है सिल्वर। तो गोल्ड मेडल है किसके पास, गोल्ड मेडल है आ, क्या नाम है, तजिंदर सिंह के पास या तजिंदर पाल के पास।
तजिंदर सिंह के पास। और जो सेकंड मेडल है, सिल्वर मेडल है, वो है करणवीर जी के पास। तो हमारे पास ये भी आंसर सॉल्व हो गया है। कोई दिक्कत किसी को है तो बताइए। बढ़िया। अच्छा एक और चीज बताऊं मैं तुम्हें, चलो बाद में बताता हूँ। ये देखो आगे क्या बोल रहा है, ऑल्सो विनिंग सिल्वर। सिल्वर कितने लोगों ने जीता वो भी बता रहा है हमें। तो सिल्वर जीता है ट्रिपल जंपर परवीन छित्रावल ने। ट्रिपल जंपर परवीन छित्रावल ने भी क्या जीता है, सिल्वर मेडल जीता है। किसमें जीता है, ट्रिपल जंप में जीता है। एंड स्वप्ना बर्मन, स्वप्ना बर्मन ने in the in the women's pentathlon, है ना, तो विमेंस पेंटाथलॉन जो है उसमें भी हमारे पास सिल्वर मेडल आया है और स्वप्ना बर्मन ने जिताया है ये वाला silver medal, both with indoor national records. और इन दोनों ने इंडोर नेशनल रिकॉर्ड को भी तोड़ दिया है। तो ये चीज़ें हैं बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट। स्पोर्ट्स के बारे में हमारे पास न्यूज़ आती रहती है CUET के पेपर में। तो CUET वाले पेपर में पिछले साल भी स्पोर्ट्स से क्वेश्चन आया था, इस बार भी आएगा। तो तजिंदर पाल, करणवीर सिंह, तजिंदर, जो गोल्ड मेडल होता है वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, गोल्ड मेडल वाले क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, है ना। तो तजिंदर सिंह जो है इन्होंने एक बार फिर से बाजी मार ली है और इन्होंने गोल्ड मेडल जीत कर दिखाया है। ठीक है, चलिए आगे देखिए क्या बता रहा है ये। आगे बता रहा है long jumper Jeswin Aldrin also bettered the men's national indoor record while topping the qualification round with 7.93 metre. तो इन्होंने मेडल तो नहीं जीता जेस्विन एल्ड्रिन ने, लेकिन इन्होंने नेशनल रिकॉर्ड को तोड़ दिया है और इन्होंने नेशनल रिकॉर्ड को 7.93 मीटर से तोड़ दिया है। ठीक है, चलिए यहां तक अगर समझ में आ गया है तो दिखा दीजिए मुझे फटाफट से अपने प्यारे प्यारे हाथ, ताकि हम लोग बढ़ सके आगे और देखें हमारे पास नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। कोई दिक्कत है किसी को तो जल्दी बताइए, ये शादियां शुदियां बाद में कर लेना। हाँ चलिए, अंगूठे ही अंगूठे, वेरी गुड। आते हैं हम लोग हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे और देखते हैं हमारे पास हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है। <coughs> तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास कुछ इस तरीके से है, who inaugurated the UP global investor summit. और यहाँ पर यूपी जो है वो उत्तर प्रदेश है, तो who inaugurated the Uttar Pradesh global investor summit. और ऑप्शंस हमारे पास है नरेंद्र मोदी, राजनाथ सिंह, योगी आदित्यनाथ और मुकेश अंबानी। तो चार हमारे पास ऑप्शंस है, तो जल्दी से मुझे आंसर दीजिए कि यूपी ग्लोबल इन्वेस्टर समिट जो कि आज से स्टार्ट हो गई है, तो उसमें उसको इनॉग्रेट किसने किया है? क्या नरेंद्र मोदी ने किया है, क्या राजनाथ सिंह ने किया है, क्या योगी आदित्यनाथ ने किया है, या है इसका आंसर मुकेश अंबानी? तो आदित्य सिंह कह रहे हैं मुकेश अंबानी इसका आंसर है, और खुशी भी कह रही है मुकेश अंबानी है। मोदी जी, मोदी जी के आंसर आ रहे हैं। क्या किसी को योगी, अच्छा योगी आदित्यनाथ, ओ सी योगी आदित्यनाथ है, तो योगी आदित्यनाथ वाले बहुत सारे लोग हैं और मोदी, मोदी के बारे में भी बहुत सारे लोग कह रहे हैं। और जो लोग भी योगी आदित्यनाथ के साथ है इस क्वेश्चन में, वो कंप्लीटली है रॉन्ग, क्योंकि इसका आंसर है फिर से नरेंद्र भाई मोदी। ठीक है, तो देखते हैं हम लोग नरेंद्र भाई मोदी के बारे में। नरेंद्र भाई मोदी जो है वही इसका हमारे पास है आंसर। ठीक है, चलिए अब देखते हैं हमारे पास क्या चीज है। ये देखिए, Modi to inaugurate UP global investors summit today. ठीक है, तो मोदी जी ने क्या किया है, UP global investors summit today, summit जो है, मीटिंग जो है वो इनॉग्रेट करी है। और ये करी है उत्तर प्रदेश में बहुत सारे इन्वेस्टर्स को बुलाने के लिए और उनको इस बात पे आमादा करने के लिए कि आइए और उत्तर प्रदेश में इन्वेस्ट करिए, पैसा लगाइए। और ये सारी की सारी चीज़ें इस वजह से हो रही है क्योंकि उत्तर प्रदेश जो है उसका इरादा है कि उत्तर प्रदेश अकेला वन ट्रिलियन डॉलर्स का क्या बन जाए, स्टेट बन जाए और इतनी उसकी इकोनॉमी हो। ठीक है, हाँ मोदी जी हमेशा बाजी मार देते हैं। ठीक है, 2024 में भी मारेंगे, है ना। चलो देखते हैं अब। तो ये देखो क्या बोल रहा है, ये बता रहा है हम लोगों को कि <coughs> देखो क्या बता रहा है ये हमें, ये बता रहा है हमें कि three day Uttar Pradesh global global investor summit है ये तीन दिन की समिट है, तीन दिन की समिट है और तीन दिन की ये जो समिट है वो उत्तर प्रदेश में हो रही है और उत्तर प्रदेश में ये हो रही है लखनऊ में। तो ये बोल रहा है इनॉग्रेटेड इन लखनऊ, तो लखनऊ में हो रही है क्या हमारी three day Uttar Pradesh global investor summit, मतलब इन्वेस्टर्स को बुलाया जा रहा है और इसमें बहुत बड़े बड़े नाम हैं। ठीक है, तो ये जब इनॉग्रेशन हो रहा था तो इनॉग्रेशन के टाइम पीरियड में नरेंद्र मोदी तो थे ही, नरेंद्र मोदी के साथ साथ योगी आदित्यनाथ जो कि चीफ मिनिस्टर ऑफ उत्तर प्रदेश है वो भी थे, इसके साथ साथ मुकेश अंबानी भी यहाँ पर थे, इसके साथ साथ आनंद आनंद महिंद्रा भी यहाँ पर थे और इसके साथ साथ यहाँ पर बिरला जी भी थे। तो सारे के सारे लोग यहाँ पर प्रेजेंट थे, लेकिन इनॉग्रेशन जो है हमारे प्राइम मिनिस्टर ने किया था और ये जो प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया है मोदी जी, हम सबको पता है। आगे देखो क्या बोल रहा है, it is aimed at showcase, it is aimed to showcase UP as a major investment destination. तो ये क्यों करा गया है, ये इसलिए करा गया है ताकि इन्वेस्टर्स को बोला जाए बोला जाए कि भैया आइए और इन्वेस्टमेंट करिए कहाँ पर, उत्तर प्रदेश में, और उत्तर प्रदेश से अच्छा डेस्टिनेशन आपको इन्वेस्टमेंट के लिए नहीं मिलेगा। नेक्स्ट क्या बोल रहा है, टारगेट क्या है, टारगेट क्या है इसका, ये जो सबमिट हो रहा है इसका टारगेट क्या है, तो इसका टारगेट है to attract investment of rupees 17.3 lakh crore. ठीक है, तो इन लोगों का टारगेट क्या है ये सबमिट करवाने का तीन दिन का, तो इन लोगों का टारगेट है कि भैया ये सबमिट हम लोग इसलिए कर रहे हैं क्योंकि हम लोग अट्रैक्ट करना चाहिए, पैसा चाहिए, पैसा कितना पैसा चाहिए, 17.3 लाख करोड़ का इन्वेस्टमेंट चाहिए। और योगी सरकार का ये मानना है कि अगर अगर उत्तर प्रदेश में इतना पैसा लग जाता है तो उत्तर प्रदेश को हम लोग बना देंगे डॉलर वन ट्रिलियन की इकोनॉमी, डॉलर वन ट्रिलियन की इकोनॉमी बना देंगे उत्तर प्रदेश को। तो ये सारी की सारी न्यूज़ हम लोगों ने देख ली है, इसमें कोई दिक्कत है किसी को तो जल्दी से मुझे बताए, और अगर नहीं है तो फटाफट से लाइक का बटन दबाए। ठीक है सर, बिहार में भी करना चाहिए ना, बिहार पे कोई ध्यान नहीं देता है। अरे नीतीश जी नहीं दे रहे हैं क्या बिहार में ध्यान? बोलो उनको भाई। नमन भाई, अच्छा मुझे तो पता ही नहीं था। अरे अरे तुम्हारे अपनी अपनी बातें चल रही है। ठीक है चलो, ये सारी की सारी चीजें समझ में आ गई है। Okay okay sir one more. अरे बहुत सारी, आज तो तुम्हें इतने क्वेश्चन करा देगा, इतने क्वेश्चन करा देगा तेरा भाई, किसी ने सोची ना होगी। चलो देखो, बाकी मैं उसका फैन नहीं हूँ, कभी तुम सोच रहे हो उसका फैन है सर। ठीक है चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं कि हमारे पास हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन कुछ इस तरीके से है हमारे पास। Where was the FIA Formula E World Championship 2023 inaugurated? तो फॉर्मूला वन के बारे में सब लोगों ने सुना होगा कि फॉर्मूला वन रेसिंग कार्स होती है, लेकिन, लेकिन ये क्या बोल रहा है, FIA Formula E World Championship 2023 India में हो रही है, और इंडिया में कहाँ हो रही है? तो जल्दी से जल्दी मुझे बताइए कि इंडिया में फॉर्मूला ई की वर्ल्ड चैंपियनशिप कहाँ पर हो रही है। तो ऑप्शन आप लोगों के सामने कुछ इस तरीके से है, हैदराबाद, ग्रेटर नोएडा, चंडीगढ़ या बेंगलोर। तो जल्दी से जल्दी मुझे आंसर दीजिए। तो आंसर आने स्टार्ट हो गए, ग्रेटर नोएडा ए, ठीक है ठीक है, बी भी आंसर आ रहा है काफी लोगों का, बी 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 क्या है भाई, ग्रेटर नोएडा ही है। ओके अच्छा, जागृत राजपूत कह रहा है कि सर हैदराबाद आंसर है, और तुक्का मार रहा है ब्लिंक पेज कह रहा है कि सर चंडीगढ़ आंसर है। तो बहुत सारे लोगों के आंसर आ चुके हैं, और जिन जिन का आंसर आया है क्या ग्रेटर नोएडा, तो याद रखिए ग्रेटर नोएडा आंसर तुम लोगों का सही हो सकता था अगर क्वेश्चन आता कि फॉर्मूला वन का चैंपियनशिप कहां पर हुई थी, और अगर 2023 ना पूछते 2013 पूछते। तो जिसने जिसने ग्रेटर नोएडा आंसर दिया है बिल्कुल गलत दिया है, जिसने चंडीगढ़ का तुक्का मारा है एग्जैक्टली गलत है, और जिसने बेंगलोर बोला है उसको तो चुल्लू भर पानी में डूब मर जाना चाहिए, क्योंकि इसका आंसर है हैदराबाद। हैदराबाद। तो हैदराबाद में फॉर्मूला ई की वर्ल्ड चैंपियनशिप हो रही है, और ये जो फॉर्मूला ई की जो वर्ल्ड चैंपियनशिप है इसमें, इसमें देखिए क्या क्या हो रहा है। आइए फटाफट से हम लोग देख लेते हैं।
देखिए ये इस तरीके की कुछ न्यूज़ है और ये फार्मूला वन की जो फार्मूला ई की जो रेस है वो आज से स्टार्ट हो रही है। तो फार्मूला ई क्या है वो भी हम लोग देखेंगे। तो फार्मूला ई इसमें है आ, क्या बोल रहा है sir, difference between inaugurate and held. Inaugurate का मतलब स्टार्ट कर देना है ना, जैसे वंदे भारत हम लोगों ने 2019 में इनॉग्रेट किया था, ठीक है। और आ, क्या कहते हैं, सबसे पहली बार करने को इनॉग्रेट कहते हैं, है ना। लेकिन वंदे भारत अब हम लोगों ने 2023 में भी दो ट्रेन निकाली, तो हम लोगों ने इनॉग्रेट थोड़ी किया, हम लोगों ने सिर्फ फ्लैग ऑफ किया। और हेल्ड का या होस्ट का मतलब होता है कि कौन से कंट्री में हो रहा है, ठीक है। तो अगर मैं बोलूँ कि ये जो फार्मूला ई, फार्मूला ई की चैंपियनशिप हो रही है, इसका होस्ट कौन है, तो इसका होस्ट कौन है, इंडिया होस्ट है इसका, ठीक है। अगर मैं बोलूँ फीफा वर्ल्ड कप का होस्ट कौन था 2022 में, तो कतर था, ठीक है। तो ये वाला सिस्टम होता है। चलो आगे क्या बोल रहा है, Formula E race will be taking place in India for the first time. तो पहली बार ऐसा हो रहा है, फर्स्ट टाइम ऐसा हो रहा है कि इंडिया में फार्मूला ई की रेस हो रही है। समझ में आ रहा है नहीं आ रहा? दूसरा चीज क्या बोल रहा है, Formula E stands for electric, ठीक है। तो फार्मूला ई जो है, इसमें ई जो आ रहा है, ई ये क्या है, इलेक्ट्रिक को डेडिकेट करता है, ठीक है। अब फार्मूला वन रेस और फार्मूला ई रेस में डिफरेंस क्या है वो भी थोड़ा सा मैं बताऊंगा आप लोगों को, लेकिन इतना याद रखिए कि फार्मूला ई में ई जो है वो स्टैंड करता है किसको, इलेक्ट्रिक को। The racing car is entirely powered by battery, तो कंप्लीटली बैटरी से कनेक्टेड है ये पूरी की पूरी रेसिंग कार। और it is powered by a 250 kilowatt battery, 250 kilowatt की इसमें बैटरी लगी हुई है, that can reach speeds up to 280 kilometre per hour. तो 280 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से ये वाला क्या चलेगा, ये वाला जो कार है, रेसिंग कार है, वो 280 किलोमीटर पर आवर की स्पीड तक जा सकती है। इलेक्ट्रिक कार है ये। It is the first global sport to be certified with a net zero carbon footprint. ये चीज इंपॉर्टेंट है, अगर पेपर में आ जाए कि ऐसा कौन सा स्पोर्ट है जिसको सर्टिफिकेट मिला है सबसे पहली बार कि वो बिल्कुल भी कार्बन एमिट नहीं करता, बिल्कुल भी पॉल्यूशन नहीं करता, तो वो, वो गेम है कौन सा, Formula E. Formula E. Next चीज क्या बोल रहा है, this is India first elite electric motor racing event as a host. तो इंडिया ये पहली बार कर रहा है, तो ये बोल रहा है कि इंडिया का पहला इलेक्ट्रिक मोटर रेस है। इससे पहले ग्रेटर नोएडा में 2013 में इंडिया ने क्या किया था, फार्मूला वन की रेसिंग करवाई थी। अच्छा, ये क्या बोल रहा है, it was inaugurated in Hyderabad. तो इसको स्टार्ट कहां पर किया, हैदराबाद में किया। तो क्योंकि पहली बार, पहली बार फार्मूला ई रेसिंग जो है इंडिया करवा रहा है, तो इस वजह से इसमें वर्ड आया इनॉग्रेटेड। और फार्मूला ई जो है वो हम लोगों ने देखा कि इलेक्ट्रिक के लिए स्टैंड करता है। अच्छा, आप डिफरेंस देखिए थोड़ा सा दोनों में क्या है। ये देखो, ये क्या बोला, debut with the Hyderabad E Prix. अब ई प्रिक्स क्या है, इस गेम का नाम है, ठीक है। एक घंटे रेसिंग करते रहना, 32 लैप्स लेने होते थे इसमें, ठीक है। तो एक घंटा 60 मिनट्स की जो रेसिंग होते हैं उसको क्या बोला जाता है, ई प्रिक्स बोला जा रहा है। और अगर फार्मूला वन होता तो इसको ई प्रिक्स की जगह लिखा होता ग्रैंड प्रिक्स, ग्रैंड प्रिक्स, ठीक है। तो फार्मूला वन के लिए क्या यूज होता है, ग्रैंड फार्मूला वन के लिए यूज होता है ग्रैंड प्रिक्स, और किसके लिए, फार्मूला ई के लिए यूज हुआ है ई प्रिक्स। इसमें कोई भी प्रॉब्लम है किसी को तो जल्दी से बताइए, और अगर नहीं प्रॉब्लम है तो जल्दी से मुझे दिखा दीजिए अपना लाइक, और इस सेशन को शेयर करिए, लाइक भी करिए, और, और क्या करोगे, इतना ही कर दो यार, ठीक है। समझ में आ गया तो जल्दी जल्दी से मुझे लाइक दिखाइए ताकि हम लोग आगे बढ़े। सर मेरे पास सेंट्रल ओबीसी कास्ट चला गया ऊपर यार, आ, और कोई, और कोई किसी को डाउट जल्दी से पूछो। मनीषा राजपूत को समझ में आ गया, माया को आ गया, अमन कुमार को आ गया, रियाज अंसारी को आ गया है, नैन्सी, स्मृति, सिदरा, अमन यादव, पलक, सबको समझ में आ गया है, तो बहुत बढ़िया। बढ़ते हैं हम लोग हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पर और देखते हैं कि हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन हमसे क्या पूछ रहा है। तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन हमसे कुछ सवाल करेगा। ओहो, ये देखो, ये फार्मूला ई कुछ इस तरीके से दिखती है भाई, दिख रहा है क्या, फार्मूला ई शीट है ना। तो ये जो है फार्मूला ई कार। अच्छा एक और चीज, फार्मूला ई के, अ, स्पीड में और फार्मूला वन के स्पीड में बहुत डिफरेंस है। फार्मूला ई की स्पीड टॉप कितनी जा रही है, 280 किलोमीटर पर आवर की, ठीक है, और फार्मूला वन की स्पीड जाती है 350। तो पेट्रोल वाली बात अभी आई नहीं है, है ना, पेट्रोल वाली बात अभी आई नहीं है, लेकिन तेज तो ये भी है। एक क्या कहते हैं, अगर एक घंटे में ये 280 किलोमीटर जा रही है, मतलब यहाँ से लेकर, मतलब दिल्ली से लेकर करनाल तक पहुँच रही है बड़ी जल्दी से, है ना, एक घंटे में, तो बहुत बड़ी बात है ये। तो इस तरीके की कुछ दिखती है, तो आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि फार्मूला ई क्या है। आगे बढ़ते थोड़ा सा देखते हैं हमारे पास अगला क्वेश्चन क्या है। तो अगला क्वेश्चन हमारे पास कुछ इस तरीके से है, जल्दी से देखिए। क्वेश्चन है, who among the following is the fastest bowler to complete his 450 wickets in test cricket. ये पूछ रहा है कि ऐसा कौन सा बॉलर है जिसने, जिसने 450 विकेट लिए हैं टेस्ट क्रिकेट में। जल्दी से मुझे आंसर दीजिए। और ये पूछ रहा है कि फास्टेस्ट, फास्टेस्ट मतलब कम इनिंग्स में कम मैचेस खेले लेकिन ज्यादा विकेट्स लिए। जल्दी से आंसर दीजिए। तो बड़ी जल्दी मेरे पास आंसर आ रहे हैं B B B B R Ashwin. अरे दो बार आर अश्विन है क्या? अच्छा, इसलिए आप लोगों को बी और डी आंसर लग रहा है। अच्छा अच्छा अच्छा, बी डी सेम है, कोई बात नहीं, आंसर दीजिए फटाफट फटाफट। शेन वॉर्न का भी नाम आ रहा है, अश्विन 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 अश्विन, ओके। और जितनों ने भी आंसर दिया है आप सबका आंसर बिल्कुल है गलत, क्योंकि मैंने इस क्वेश्चन को ट्रिकी बनाया था। आंसर इसका है क्या? इसका आंसर है, अच्छा इसमें ऑप्शन है ही नहीं वो, ठीक है। इसका आंसर, आंसर है मुतैया, मुतैया मुरलीधरन, मुतैया मुरलीधरन इसका है आंसर, ठीक है। तो अश्विन जो है, अश्विन, अश्विन जो है इसने ये सेकंड फास्टेस्ट बना है, ये फास्टेस्ट नहीं बना है। इन, अगर ये पूछता क्या हुआ among the following Indian cricketers, तो इंडियन क्रिकेटर्स में तो सबसे फास्ट 450 विकेट्स लेने वाला बंदा अश्विन है, लेकिन इसमें जो आंसर है वो है मुतैया मुरलीधरन। तो मुतैया मुरलीधरन ऐसा बंदा है जिसने 450 टेस्ट क्रिकेट विकेट्स लिए हैं और बड़ी तेजी से इसने 80 इनिंग्स में 80 मैचेस में क्या करा है, ये वाला रिकॉर्ड बनाया था। और अश्विन ने देखते हैं कितने मैचेस में बनाया है, जल्दी से देखिए क्या बता रहा है हमें। कुछ इस तरीके की न्यूज दे रहा है हमें, और ये हमें बता रहा है कि Ashwin become second fastest to 450 test wicket. Second fastest Ashwin बना है 450 टेस्ट विकेट्स लेने वाला बंदा। और कुछ इस तरीके से अश्विन देखा ही होगा आप लोगों ने। और विराट कोहली के तो क्या कहने हैं, शेर है ये तो हमारा, है ना। ये तो चीटिंग हो गया यार, अरे कोई बात नहीं, है ना, थोड़ी बहुत चीटिंग टीचर भी कर ले, ठीक है। Yuvraj still favourite, last over six is, six six is memorable है, एग्जैक्टली, है ना। धोनी युवराज लेजेंड है भाई, है ना। चलो इधर देखो, अब ये क्या बोल रहा है कि Ravichandran Ashwin became the second fastest, second fastest bowler to complete 450 wickets in the test cricket. तो टेस्ट क्रिकेट में 450 विकेट कंप्लीट करने वाला सेकंड फास्टेस्ट बॉलर बन चुका है रविचंद्रन अश्विन, और achieve this milestone in the 89th match. कौन से मैच में? 89th, जो अभी इंडिया और ऑस्ट्रेलिया के बीच में टेस्ट सीरीज हो रही है, उसके पहले ही दिन अश्विन ने अपने 450 विकेट्स पूरे करे और अश्विन को लगे टोटल 89 इनिंग्स या 89 मैचेस इस चीज को पूरा करने के लिए। Only या Muralitharan reach the milestone in fewer test, 80 test में, ठीक है। तो मुतैया मुरलीधरन सबसे फास्ट है, और मुतैया मुरलीधरन, मुरलीधरन जो है वो इसलिए फास्ट है क्योंकि इसने 80 टेस्ट में किया है ना। बहुत खतरनाक बॉलर था, और अगर आप लोगों को नहीं पता है, राइट आर्म स्पिनर था और उसका जो रिस्ट था वो टूटा हुआ था, ठीक है। तो अपने रिस्ट को पूरा 180 डिग्री जो है वो टिल्ट कर पाता था। तो उसने अपने मजबूरी को या उसने अपने कमजोरी को अपनी ताकत बना ली थी मुतैया मुरलीधरन ने, और वो बंदा है फास्टेस्ट टू रीच 450 विकेट्स। अगर समझ में आ गया है तो जल्दी से मुझे दिखाइए अपना क्या अंगूठा, और अगर नहीं आया है, कोई डाउट है तो जल्दी जल्दी से पूछ लीजिए और हम लोग बढ़ते हैं आगे, देखते हैं कि हमारे पास नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। ओके ओके, बहुत सारे लोगों के आ रहे हैं कि सर समझ में आ गया है। Okay okay, done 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 done, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं और देखते हैं हमारे पास हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन किस तरीके का है। तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन कुछ है, ओह चलो नेक्स्ट क्वेश्चन नहीं है, एक छोटी सी न्यूज है जो कि बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, है ना। अच्छा मुझे एक बार कमेंट करके बताइए, मैंने आप लोगों को पढ़ाया था कि सबसे ज्यादा मून्स वाला प्लेनेट कौन सा है, जल्दी से मुझे बताइए सबसे ज्यादा मून्स वाला प्लेनेट कौन सा है, फिर हम लोग बढ़ेंगे आगे और देखेंगे कि ये वाली न्यूज क्या है। जल्दी से फटाफट फटाफट, सबसे ज्यादा मून्स वाला प्लेनेट श्रीलंका का था, एग्जैक्टली एग्जैक्टली, ठीक है। हाँ, कब तक का current affairs पढ़ना होगा? Current affairs पढ़ना होगा आपको छह महीने का, है ना। वैसे उसके आप अपन सारे ही कर लेंगे, है ना, सात आठ नौ दस महीने कर लेंगे। और इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट न्यूज लेकर आऊंगा आप लोगों के लिए, ताकि आप लोगों का बहुत ज्यादा इजी हो जाएगा। और बहुत सारे लोगों के आंसर आ रहे हैं सर जुपिटर जुपिटर जुपिटर, और जुपिटर के मून्स कितने ये भी बता दो मुझे, कितने मून्स है जुपिटर के, जल्दी से बताओ फटाफट से कि कितने मून्स है जुपिटर के, ठीक है। फिर मैं बताऊंगा आपको क्वार के बारे में, है ना, क्वार, क्वार क्या है ये क्वार। जुपिटर 92 मून्स एग्जैक्टली, सबके आंसर आने स्टार्ट हो गया और सारे कह रहे हैं कि सर 92 मून्स थे। अब देखिए ये क्वार क्या है, ये क्वार जो है जो हमें दिख रहा है ये एक ड्वार्फ प्लेनेट है। देखो जुपिटर का एक रिकॉर्ड तो तोड़ दिया था किसने, जुपिटर का एक रिकॉर्ड, सॉरी सैटर्न का एक रिकॉर्ड तो तोड़ दिया था जुपिटर ने। सैटर्न के 82 मून्स थे। आज तक हम लोग समझ में आ, समझ रहे थे कि सिर्फ और सिर्फ क्या आ, सैटर्न ही ऐसा है जिसके पास सबसे ज्यादा मून्स है, लेकिन जुपिटर ने रिकॉर्ड तोड़ दिया, ठीक है। अब सैटर्न का एक और रिकॉर्ड टूटा है रिंग्स वाला, है ना। तो सैटर्न के अलावा एक ड्वार्फ प्लेनेट है जिसका नाम है क्वार, ठीक है। और ये जो क्वार है इसके पास है ना, सैटर्न शनि को कहते हैं, तो इस, इस साल 2023 में शनि के ऊपर ही शनि लगा हुआ है, है ना, इसके रिकॉर्ड टूट रहे हैं। देखो जरा क्या हो रहा है, ये बोल रहा है new study, new study found that Quaoar जो कि एक ड्वार्फ प्लेनेट है has a Saturn like ring of dust and debris, ठीक है। तो ऐसा माना जा रहा है कि जो सैटर्न है, सैटर्न, सैटर्न के पास जैसे डस्ट और डेब्रिस की रिंग्स है, तो ऐसा माना जाता था कि सैटर्न अकेला ऐसा प्लेनेट है जिसके पास डस्ट और, अ, डेब्रिस के रिंग्स है, ठीक है। लेकिन ऐसा नहीं है, क्योंकि अब एक और प्लेनेट हमें मिला है जो कि एक ड्वार्फ प्लेनेट है। और ड्वार्फ प्लेनेट का हमें मतलब पता है, ड्वार्फ प्लेनेट वो प्लेनेट होता है जो कि, अ, प्लैनेट की साइज की तरह नहीं होता है, एक तो छोटा होता है, दूसरा उसका जो ऑर्बिट होता है वो क्या, क्या नहीं होता, फिक्स नहीं होता है, ठीक है। तो हमारे पास क्वार आ चुका है और क्वार जो है वो ड्वार्फ प्लैनेट है और इसके पास भी रिंग्स है किसकी, डस्ट की और डेब्रिस की। It is the seventh largest of the known dwarf planets. तो ये दूसरी चीज क्या बता रहा है, ये दूसरी चीज बता रहा है कि seventh largest of the known dwarf planets है। जितने भी प्लैनेट्स हमें पता है उसका सेवेंथ लार्जेस्ट, जितने भी ड्वार्फ प्लैनेट्स हमें पता है, प्लूटो भी उसमें से एक है, उसमें से सेवेंथ लार्जेस्ट है ये। और क्या बोल रहा है, it was discovered in 2002, 2002 में इसको डिस्कवर किया गया था। It is a trans Neptunian object. Trans Neptunian object है ये। ट्रांस नेपट्यूनियन ऑब्जेक्ट का मतलब, मतलब कि नेपच्यून के, मान लो ये नेपच्यून है, है ना, ये रहा नेपच्यून, ये रहा हमारा सन, ये रहा सन, ठीक है, और ये रहा नेपच्यून। तो नेपच्यून के भी उस साइड जो हमारा लास्ट प्लैनेट है सोलर सिस्टम का, कौन सा, नेपच्यून, नेपच्यून के भी पीछे मिलता है ट्रांस नेपच्यून, ट्रांस नेपच्यून। तो ये क्या बोल रहा है, it is a trans Neptunian object that is it orbits the sun beyond its outermost planet Neptune. तो हमारा सबसे आउटर मोस्ट प्लैनेट कौन सा है, नेपच्यून है। तो नेपच्यून के भी क्या आउटर मोस्ट से ये क्या करता है, सन को एनसर्कल करता है या उसको रिवॉल्व करता है। Its ring is position at a distance of over 7 planetary radii. अब इसका मतलब क्या है, ये इंपॉर्टेंट है, देखो इधर जरा, ये है हमारे पास क्वार, है ना, और ये जो क्वार है इसका जितना रेडियस है उसके 7 टाइम्स कर लो, 1 2 3 4 5 6 और 7, तो 7 गुना दूर इसकी क्या है, रिंग है। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है क्वार के बारे में। और क्वार जो है वो एक ड्वार्फ प्लेनेट है, 2002 में हम लोगों ने इसको ढूंढा था और हम लोगों ने देखा कि इसकी रिंग जो है वो किसकी तरह है, इसकी रिंग सेम है सैटर्न की तरह, डस्ट और डेब्रिस से बनी हुई। और इंपॉर्टेंट चीज कि 7 प्लेनेटरी रेडियाई, मतलब इतना दूर है इससे ये, ठीक है। यहां तक कोई दिक्कत है इसमें तो जल्दी से मुझे बताइए, और अगर दिक्कत नहीं है तो हम लोग बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट न्यूज पे और देखते हैं कि हमारे पास नेक्स्ट चीज क्या है। जल्दी से जल्दी मुझे बताइए फटाफट से, समझ में आ गया क्या? स्टार्टिंग से प्लीज कोई बैच का नाम बताइए, जब आएगा जरूर बताएंगे काजल कुमारी, है ना। समझ में आ गया सबको? जल्दी जल्दी से। हाँ, ड्वार्फ प्लैनेट डिस्कवर 2022। और अभी न्यूज में क्यों है? अभी न्यूज में इस वजह से क्योंकि इसमें क्या मिली है, डस्ट और डेब्रिस की रिंग मिली है, ठीक है। चलो बढ़े आगे, देखते हैं हमारे पास हमारी नेक्स्ट न्यूज क्या है। और हमारी नेक्स्ट न्यूज शायद क्वेश्चन के फॉर्म में होगी, तो नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों के स्क्रीन पर ये रहा। विच स्टेट और union territory is the host to the Khelo India winter games 2023? तो इस बार खेलो इंडिया विंटर गेम्स जो है वो किस स्टेट में हो रहे हैं या किस यूनियन टेरिटरी में हो रहे हैं, जल्दी से मुझे बताइए।
किस स्टेट में या किस यूनियन टेरिटरी में हो रहे हैं खेलो इंडिया विंटर गेम्स? तो जल्दी से आंसर दीजिए। जुशी राजपूत कह रही है सर बी आंसर है क्या? अच्छा मुझसे पूछ रही है, बता ही दूंगा मैं तो, ठीक है। बी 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 यूके भी आंसर आ रहा है। यूके क्या यूनाइटेड किंगडम? अरे इंडिया में पूछा है उसने। अच्छा उत्तराखंड, अच्छा अच्छा ठीक है। B B B B B B B, बहुत सारे लोग बी दे रहे हैं। नितेश अभी भी नहीं मान रहा है। नितेश यादव कह रहा है कि सर मैं तो सबसे हटके आंसर दूंगा और मैं आंसर दूंगा ए। और सी देने वाले खुशी सिंह ने सी भी आंसर दिया है। तो जिस जिसने आंसर सी दिया है और जिस जिसने आंसर ए दिया है, आप लोगों को अपनी अपनी शक्ल जाकर एक बार देख लेनी चाहिए। कहां पर? आईने में, क्योंकि आंसर इसका जो है वो है क्या? इसका आंसर है बी, जम्मू एंड कश्मीर। तो जम्मू एंड कश्मीर में इस बार हो रही है क्या? इस बार हो रहे हैं ये खेलो इंडिया विंटर गेम्स। तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये पेपर में आने के बहुत सारे चांसेस है। तो ये वाला क्वेश्चन बिल्कुल मत भूलना, क्योंकि खेलो इंडिया विंटर गेम्स जो है जम्मू एंड कश्मीर में आ रही है और आज भी न्यूज में था, क्योंकि कल जो है, कल आ, खेलो इंडिया विंटर गेम्स के टाइम पीरियड में बहुत सारी स्नो गिरी है, लेकिन लोगों ने फिर भी अपनी स्पोर्ट्समैनशिप दिखाई और फिर भी खेलते रहे। तो ये इंपॉर्टेंट न्यूज हो चुकी है, ठीक है। चलिए आगे बढ़े, आगे बढ़े थोड़ा सा। अच्छा जुजे राजपूत के लिए मैं आज ही पढ़ी थी, वेरी गुड। चलिए आगे बढ़ते हैं थोड़ा सा और देखते हैं हमारे पास नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास कुछ इस तरीके का है, देखो जरा क्या है क्वेश्चन। तो क्वेश्चन है हमारे पास, India's largest chopper plant is to be inaugurated in which state. तो इंडिया का सबसे बड़ा चॉपर प्लांट, और चॉपर का मतलब होता है हेलीकॉप्टर, तो इंडिया का सबसे बड़ा हेलीकॉप्टर प्लांट जो है वो कहाँ पे इनॉग्रेट हुआ है? तो जल्दी से मुझे आंसर देके बताइए कि इंडिया का सबसे बड़ा चॉपर प्लांट कहाँ पर इनॉग्रेट हुआ है, कौन से स्टेट में इनॉग्रेट हुआ है। और हमारे पास ऑप्शन है केरला, तमिलनाडु, महाराष्ट्र या कर्नाटका। जल्दी बताइए। सिख पूछ रहे हैं सर current affairs की सीरीज कब से स्टार्ट होगी? जब भी होगी मैं तुम्हें बता दूंगा, ठीक है, कोई दिक्कत ही नहीं है। तो अमीषा कुमारी कह रही है सर महाराष्ट्र, एक्सबॉक्स कह रहा है सर तमिलनाडु, बहुत सारे लोग महाराष्ट्र आंसर दे रहे हैं। C B C B C B, okay. जितने लोग भी आंसर दे रहे हैं सी और जितने लोग भी आंसर दे रहे हैं बी, दोनों के दोनों सही हो ही नहीं सकते क्योंकि दोनों के दोनों गलत है। और इसका आंसर हमारे पास है कर्नाटका, कर्नाटका जिसकी कैपिटल बेंगलुरु है, ठीक है। नमन भारद्वाज का आंसर बिल्कुल सही है कि इसका आंसर जो है वो कर्नाटका है, ठीक है। चलो तो हम लोग देखते हैं इसके बारे में थोड़ा सा और देखते हैं कि हमारे पास क्या न्यूज है इसके बारे में। तो कुछ इस तरीके की है, देखो अब मोदी जी दिख रहे हैं हमें, तो जहां पर फोटो में मोदी जी दिख जाए इसका मतलब इनॉग्रेशन इन्होंने किया है, ठीक है। इसके साथ साथ हमें कौन दिख रहा है? इसके साथ साथ हमें दिख रहे हैं राजनाथ सिंह और ये चीफ मिनिस्टर ऑफ कर्नाटका जिनका नाम है क्या, बोम्मई।
ठीक है, चलो तो हम लोग जल्दी से पढ़ लेते हैं इसके बारे में कि ये क्या न्यूज है आज। तो देखते हैं, आइए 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 जल्दी जल्दी से देखिए क्या कह रहा है। Prime Minister Modi inaugurated India's biggest chopper plant. तो अगर पेपर में क्वेश्चन आ जाए कि इंडिया का सबसे बड़ा चॉपर प्लांट कहाँ है, तो मैंने आपको बता दिया कर्नाटका में। कर्नाटका में कहाँ है वो ही बताने वाला हूँ। और किसने इनॉग्रेट किया है? मोदी जी ने इनॉग्रेट किया है। ये बोल रहा है Prime Minister Narendra Modi inaugurated India's largest chopper plant in Tumakuru district of Karnataka. कौन से डिस्ट्रिक्ट में? तुमाकुरु डिस्ट्रिक्ट ऑफ कर्नाटका में ये वाला चॉपर प्लांट जो है वो क्या हुआ है, इनॉग्रेट हुआ है। और देखिए यहाँ पर हमें पीछे चॉपर भी दिख रहा है और लग रहा है कि इंडियन आर्मी जो है उसके लिए बहुत सारे चॉपर्स ये बनाने वाला है। ठीक है, तो ये क्या बोल रहा है कि सब इन मोदी जी ने सबसे बड़ा चॉपर प्लांट कहां पर इनॉग्रेट किया है? कर्नाटका में, और कर्नाटका के तुमाकुरु डिस्ट्रिक्ट में। नेक्स्ट क्या बोला, its foundation stone was laid in 2016। तो 2016 में इसका फाउंडेशन स्टोन या इसका, इसकी नींव रखी गई थी, और वो नींव भी रखी थी हमारे प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने। आगे क्या बोल रहा है, बेंगलुरु हेडक्वार्टर हाल, हाल क्या है हमारे पास? हाल है Hindustan, Hindustan Aeronautics, Aeronautics Limited, Hindustan Aeronautics Limited हमारे पास है हाल। और ये जो बैंक, इसका हेडक्वार्टर का है हाल का, इसका हेडक्वार्टर है बेंगलोर में, मतलब कर्नाटका में। तो बेंगलोर में हाल का क्या है, हेडक्वार्टर है। Plans to produce more than 1000 helicopters in the range of 3 to 15 tons. तो ये बोल रहा है कि हाल जो है, अब देखो हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड इसी ने हेल्प करी है ये क्या बनाने का, ये प्लांट बनाने के लिए हेलीकॉप्टर्स के लिए। ठीक है, और ये इनका टारगेट क्या है, इनका टारगेट है 1000 हेलीकॉप्टर्स बनाने का, और उनकी रेंज जो है होगी वो 3 से 15 टन्स की होगी। इतने हैवी हेलीकॉप्टर जो है ये बनाए जाएंगे। लेकिन अभी स्टार्टिंग में ये लोग क्या कर रहे हैं, स्टार्टिंग में ये लोग लाइट यूटिलिटी हेलीकॉप्टर्स बनाने वाले हैं। ठीक है, the factory spread across 615 acres, 615 एकड़ बड़ी ये फैक्ट्री बनी है, तो बहुत बड़ा एरिया है इस फैक्ट्री का। And would initially manufacture light utility helicopters. तो इसके बारे में सारी की सारी चीजें देख ली हम लोगों ने। जल्दी से मुझे बताइए कि क्या आप लोगों के समझ में आ गया है, और अगर आ गया है तो जल्दी से मुझे दिखा दो अपना हाथ, अपना अंगूठा, ताकि हम लोग समझ सके कि आपको सब कुछ समझ में आ गया है और बढ़ सके अगली न्यूज पे। तो सत्यम कश्यप ने दिखा दिया है। Is it private limited? No, it is not private limited, it is public.
ठीक है, चलिए चलिए चलिए, शाबाश शाबाश। बहुत सारे लोग कह रहे हैं कि हाँ सर समझ में आ गया है। तो बढ़ते हैं हम लोग हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। और नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कुछ अच्छा, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कुछ इस तरीके से। देखो जरा, कुछ लोग खड़े हुए हैं यहाँ पर, ठीक है, और ये बोल रहा है कि which neighbouring country of India marked its seventy fifth independence anniversary on fourth February 2023। तो फोर्थ फरवरी 2023 को, फोर्थ फरवरी 2023 को कौन सा, कौन सा ऐसा नेशन है जो कि हमारा पड़ोसी है जिसने क्या करा है, अपना सेवेंटी फिफ्थ इंडिपेंडेंस डे मनाया है। तो जल्दी से मुझे बताइए आंसर इसका। तो बहुत सारे लोग आंसर दे रहे हैं कि सर बी है ना, ठीक है, बी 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 सी भी आंसर आ रहे हैं। अरुण पाल ओवर, ओवर क्या क्रिकेट चल रहा है यहाँ पे? आ, ठीक है, श्रीलंका आंसर आ रहा है B, kidding B, B B B, Sri Lanka Sri Lanka Sri Lanka Sri Lanka. अभी राजपूत नहीं मान रहे हैं, अभी राजपूत कह रहे हैं कि मैं नहीं मानूँगा, मैं तब तक नहीं मानूँगा जब तक गलत आंसर नहीं दूँगा। और अभी राजपूत का आंसर कंप्लीटली रॉन्ग है, है ना, शर्म आनी चाहिए तुम्हें। नहीं भी आएगी तो भी प्रॉब्लम नहीं है वैसे, क्योंकि अब तुम्हें आंसर आने वाला है। और आंसर हमारे पास इसका है बिल्कुल क्या, श्रीलंका। और ये जो बंदा है वो है श्रीलंका का प्रेसिडेंट, ठीक है। और जल्दी से कमेंट करके मुझे बताइए कि श्रीलंका के प्रेसिडेंट का नाम क्या है, फटाफट फटाफट। और श्रीलंका जो है वो fourth February, fourth February two thousand, sorry not two thousand, nineteen forty eight को इसको डोमिनियनशिप मिल गई थी, है ना। तो ब्रिटिशर्स ने डोमिनियनशिप दे दी थी किसको, आ, श्रीलंका को। और ब्रिटिशर्स का ही क्या था इनके ऊपर कब्जा था। तो 1948, फोर्थ फरवरी 1948 को इनको एक तरीके से सेमी इंडिपेंडेंस मिला था, कंप्लीट इंडिपेंडेंस तो इनको 1972 में मिला है, ठीक है। तो उस बारे में ये न्यूज़ है। और <coughs> इसका नाम बताइए मुझे। हाँ, रानिल विक्रमसिंघे, बिल्कुल आंसर सही है, है ना। तो रानिल विक्रमसिंघे जो है, रानिल विक्रमसिंघे ये है प्रेसिडेंट ऑफ श्रीलंका। और प्राइम मिनिस्टर इनका है कौन, दिनेश, है ना। हमारे यहाँ पर ऐसे वाले लोग बहुत घूमते हैं दिनेश नाम के, ठीक है। तो दिनेश इनका प्राइम मिनिस्टर है और रानिल, रानिल विक्रमसिंघे जो है इनका प्रेसिडेंट है। तो होप कि आपको समझ में आ गया होगा। देखते हैं हमारे पास इसके बारे में कुछ है क्या, और अगर नहीं है तो हम लोग बढ़ेंगे आगे, ठीक है। ये वाला क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, देखिए क्या क्वेश्चन है हमारे पास। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे टेलीविजन स्क्रीन पर कुछ इस तरीके से, which country's chief justice was invited as the chief guest of the seventy third foundation day of the Supreme Court of India. तो इंडिया के सुप्रीम कोर्ट का फाउंडेशन डे था ट्वेंटी एट्थ जनवरी को, और ट्वेंटी एट जनवरी को हम लोगों ने क्या, मतलब सुप्रीम कोर्ट ने क्या मनाया, अपना फाउंडेशन डे मनाया, सेवेंटी थर्ड फाउंडेशन डे मनाया। तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया ने किस कंट्री के चीफ, किस कंट्री के चीफ जस्टिस को एज अ चीफ गेस्ट बुलाया था? तो जल्दी से आंसर दीजिए और ऑप्शन है आपके सामने मलेशिया, सिंगापुर, कनाडा या जर्मनी। जल्दी से आंसर, जल्दी से, आने दो, आने दो। B B B B, Singapore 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 और सिंगापुर सिंगापुर और सबके आंसर इस बार इस बार सब लोग ठान के आए कि सर आप क्वेश्चन पूछते रहिए, आंसर हम लोग देंगे आपको राइट, और सबके सब का आंसर जो है एकदम करेक्ट है। और इसका आंसर जो है वो है क्या? इसका आंसर है सिंगापुर, सिंगापुर। और सिंगापुर की कैपिटल क्या है जल्दी से कमेंट करके मुझे बताइए कि what is the capital of Singapore. तो आगे बढ़ते हैं हम लोग और देखते हैं हमारे पास क्या बात है। देखो इधर क्या कह रहा है ये, ये कह रहा है कुछ इस तरीके की न्यूज दे रहा है। ये सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया है हमारा, ठीक है, कुछ इस तरीके के दिखता है। ये बोला seventy third foundation day of Supreme Court. ये बोल रहा है क्या, सुनद्रेश मेनन, सुनद्रेश मेनन, सुनद्रेश मेनन कौन है? सुनद्रेश मेनन जो है ये चीफ जस्टिस ऑफ सिंगापुर है। चीफ जस्टिस ऑफ सिंगापुर है कौन? सुनद्रेश मेनन। और इन्होंने अटेंड किया the foundation day ceremony as a chief guest. तो सुप्रीम कोर्ट की जो फाउंडेशन डे की सेरेमनी थी उसको अटेंड किया किसने? सुनद्रेश मेनन ने। और सुनद्रेश मेनन ने ये वाला फाउंडेशन डे अटेंड किया था और इन्होंने यहाँ पर स्पीच भी दी, एक लेक्चर भी दिया। और इनके लेक्चर का जो टॉपिक था वो था the role of judiciary in the changing world. तो जो बदलता हुआ, बदलती हुई दुनिया है उसमें जुडिशरी कितना इंपॉर्टेंट है उसके ऊपर इन्होंने लेक्चर भी दिया है। और ऑन जनवरी 28 1950, ये बोल रहा है 28 जनवरी 1950 को, मतलब रिपब जब हम लोगों ने कॉन्स्टिट्यूशन अपना लिया था, कॉन्स्टिट्यूशन अपनाया हम लोगों ने 26 जनवरी 1950 को, है ना, उसके दो दिन बाद 28 जनवरी 1950 को सुप्रीम कोर्ट जो है वो क्या कर दिया था हम लोगों ने, फॉर्म किया था। सुप्रीम कोर्ट हमारे पास 1773 से है, 1774 से, 1773 में एक्ट आया था, रेगुलेटिंग एक्ट, 1774 से सुप्रीम कोर्ट बन गया था। लेकिन इंडिपेंडेंट इंडिया का सुप्रीम कोर्ट कब से इनॉग्रेट हुआ है? तो इंडिपेंडेंट इंडिया, इंडिया का जो सुप्रीम कोर्ट है वो जनवरी 28 1950 को हम लोगों ने उसको सुप्रीम कोर्ट का नाम दिया और, और उसको अब 73 इयर्स हो गए और 28 जनवरी 1950 को, 1950 से ये स्टार्ट होता है और हर साल 28 जनवरी को मनाया जाता है इसका क्या, क्या फाउंडेशन डे। ठीक है, चलिए बढ़ते आगे, देखते हैं हमारे पास और क्या है न्यूज में। ओह चलो, तो हमारा आज का जितना भी टॉपिक था वो सारा के सारा हो गया है पूरा। I hope कि आज वाला लेक्चर आप लोगों को पसंद आया होगा। आज भी मैंने वैसे ही पढ़ाया जैसे मैं कल पढ़ा रहा था, लेकिन आज मैं क्वेश्चंस लेकर आया हूँ, इस वजह से शायद आप लोगों का थोड़ा सा जो टेंशन था कि सर क्वेश्चन कैसे आने हैं, क्वेश्चन कैसे आने हैं, क्वेश्चन बताइए हमें, तो आज वो सिस्टम भी मैंने वो ठीक कर दिया है। आइए एक बार रिवीजन कर लेते हैं ताकि हमें पता चले कि रंगीला एंड रंगीली ग्रुप कौन सा है भैया, ये मुझे नहीं पता, ठीक है। चलो एक बार रिवीजन कर लेते हैं। तो हम लोग सेवेंटी थर्ड फाउंडेशन ग्रुप जो है इसमें हम लोगों ने चीफ गेस्ट के तौर पे देखा था किसको, सुंदरेश मेनन को। और Sundaresh Menon chief justice of Singapore है और हर साल 28 जनवरी नाइन उन्नीस सौ, हर साल 28 जनवरी को मनाया जाता है फाउंडेशन डे सुप्रीम कोर्ट का, और ये सेवेंटी थर्ड फाउंडेशन डे था। आगे देखिए क्या बोल रहा है ये। फिर हम लोगों ने किया था कि फोर्थ फरवरी को 75 इयर्स पूरे हो गए इंडिपेंडेंस ऑफ श्रीलंका को, और रनिल विक्रमसिंघे जो है वो इनके प्रेसिडेंट है और दिनेश जो है इनके प्राइम मिनिस्टर है। फिर हम लोगों ने किया कि क्या पीएम मोदी ने इनॉग्रेट किया था इंडिया का सबसे बड़ा चॉपर प्लांट, सबसे बड़ा चॉपर प्लांट इंडिया का इनॉग्रेट किया है प्राइम मिनिस्टर मोदी ने, और इसको इनॉग्रेट किया गया है तुमाकुरु में जो कि कर्नाटका है, तो तुमाकुरु डिस्ट्रिक्ट ऑफ कर्नाटका, और इसमें हेल्प करी है हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड ने, और इसका फाउंडेशन स्टोन भी नरेंद्र मोदी ने रखा था 2016 में। और इन लोगों का प्लान है कि 1000 हेलीकॉप्टर्स हम लोग बनाएंगे जो कि 3 से 15 टन के बीच में इनका वेट वगैरह होगा। और अभी स्टार्टिंग में ये लोग क्या कर रहे हैं, लाइट यूटिलिटी हेलीकॉप्टर्स बना रहे हैं, और आर्म्ड फोर्सेस को, आर्मी को, एयरफोर्स को ये लोग क्या करने वाले हैं, ये हेलीकॉप्टर्स देने वाले हैं। और पूरी तरीके से 615 एकर्स में ये चीज, ये जो प्लांट है वो फैला हुआ है। फिर हम लोगों ने देखा, हम लोगों ने देखा क्वार के बारे में, और क्वार के बारे में हम लोगों ने देखा कि क्वार जो है एक ड्वार्फ प्लैनेट है और ये ट्रांस नेपच्यूनियन प्लैनेट है। और हम लोगों ने देखा कि इसके पास सैटर्न लाइक रिंग है जो कि डस्ट और डेब्रिस से बनी हुई है। और हम लोगों ने देखा क्या, क्या देखा कि सेवन ड्वार्फ प्लैनेट्स है हमारे पास, तो उनमें से एक ये है, और सेवन ड्वार्फ प्लैनेट्स में से सबसे बड़ा कौन सा है, क्वार है। तो ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, it is the seventh largest of the known dwarf planet. तो सेवेंथ लार्जेस्ट ड्वार्फ प्लैनेट है ये, ठीक है। फिर हम लोगों ने क्या देखा, हम लोगों ने इसमें और देखा कि इसका जो रिंग है वो इसके रेडियस से सात गुना दूर है, ठीक है, ये वाला इंपॉर्टेंट, ठीक है। और 2002 में इसको डिस्कवर किया गया था, ये भी हम लोगों ने देख लिया। नेक्स्ट हम लोगों ने देखा क्या, अश्विन जो है वो सेकंड फास्टेस्ट बॉलर बन चुके हैं टेस्ट क्रिकेट में, जिन्होंने 450 विकेट्स लिए हैं, और फर्स्ट नंबर पे अभी भी श्रीलंका के मुथैया मुरलीधरन है। नेक्स्ट हम लोगों ने देखा क्या, फॉर्मूला ई रेसिंग कार्स के बारे में हम लोगों ने देखा, और फॉर्मूला ई रेसिंग कार्स के बारे में हम लोगों ने देखा कि हैदराबाद में ई प्रिक्स रेसिंग होने वाली है, और ई प्रिक्स रेसिंग जो है वो रेसिंग की एक सीरीज होती है जिसमें एक घंटा रेसिंग करनी होती है, हैदराबाद में है और पहली बार इंडिया में हो रहा है, ये इनॉग्रेट हुआ इंडिया में। इसमें टोटल सिर्फ बैटरी पे चलेगी ये, बिल्कुल कार्बन एमिट नहीं होगा और कार्बन एमिट से फ्री है, इस चीज़ का सर्टिफिकेट भी इसको मिला है। और 280 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से ये वाली कार जो है वो चलती है। नेक्स्ट हम लोगों ने क्या किया था देखते हैं। नेक्स्ट हम लोगों ने किया था कि क्या Uttar Pradesh global investor summit कहां पर हो रहा है, तो global investor, sorry UP global investor summit जो है वो स्टार्ट हुआ है उत्तर प्रदेश में 3 दिन के लिए और इसको इनॉग्रेट करा है हमारे प्राइम मिनिस्टर मोदी ने। और इन लोगों का प्लान है उत्तर प्रदेश की इकोनॉमी 1 ट्रिलियन डॉलर की करना और टारगेट कर रहे हैं ये लोग इन्वेस्टमेंट कितना 17.3 लाख करोड़ रुपीस। और इसका इनॉग्रेशन इंपॉर्टेंट है, इसका इनॉग्रेशन जो है वो लखनऊ में हुआ था, लखनऊ में। नेक्स्ट चीज देखते हैं क्या हम लोगों ने किया था। शॉर्ट पुट में जो हमारे पास एशियन इंडोर एथलेटिक्स चैंपियनशिप हुई थी कजाकिस्तान अस्ताना में, उसमें तजिंदर सिंह ने, तजिंदर सिंह ने क्या करा था, गोल्ड मेडल जीता था और करणवीर सिंह जो है उनका सिल्वर मेडल आया है। आगे हम लोगों ने देखा क्या, हम आगे हम लोगों ने देखा कि 2 वंदे भारत ट्रेन्स जो है वो इनॉग-, वो फ्लैग ऑफ करी है प्राइम मिनिस्टर मोदी जी ने। और ये जो वंदे भारत ट्रेन्स है इनका काम है कनेक्टिविटी को बढ़ाना, स्पीड में जाना और, और छोटे-छोटे शहरों को कनेक्ट करना। और ये 9th और 10th train थी और ये कनेक्ट करेगी मुंबई से सोलापुर और मुंबई से शिरडी को, और जितने भी पिलग्रिमेज टाउन से उनको क्या करेगी, कनेक्ट करेगी। और ये स्टार्ट हुआ था कब, ये स्टार्ट हुआ था बनना कब से, 2019 से। और 2019 में जो सबसे पहली ट्रेन थी वो दिल्ली कानपुर इलाहाबाद वाराणसी की रूट पे चली थी, तो इसके बारे में भी हम लोगों ने देख लिया था। और बस इतना ही हम लोगों ने देखा। आशा करता हूँ कि आपको सारी की सारी न्यूज़ जो है और सारे के सारे current affairs समझ में आए होंगे और इसमें से क्वेश्चन बनने के चांसेस बहुत ज़्यादा है। तो अगर आप लोगों को ये वाला, अ, जो सेशन था अपना वो पसंद आया हो तो इसको लाइक करिए, शेयर करिए, अपने दोस्तों को दिखाइए, मुझे बहुत सारा प्यार दिखाइए। और अगर कोई डाउट है तो मुझे कमेंट सेक्शन में लि-, लिखिए, मैं उस डाउट को सॉल्व करने के लिए आपके लिए हमेशा हूँ हाजिर। तब तक के लिए नॉलेज विद विष्णु कह रहे हैं कि सर क्लास की पीडीएफ कहाँ मिलेगी? क्लास की पीडीएफ रोज अपलोड हो जाती है ऐप पर, तो ऐप पर जाइए और क्लास की पीडीएफ निकाल लीजिए, ठीक है। तब तक के लिए मैं आप सब लोगों को कहता हूँ जय हिंद।